नाबालिक बच्ची के अपहरण में कोई कारिवाही नहीं होने पर नागोर कुचेरा थानाशेत्र के परिवारों ने अजमेर रेंज आईजी एस सेंगाथिर के घर पहुंच कर ग्यापन सौपा और मामले में बच्ची को वापस लटाने और आरोपियों पर सक्त कारिवाही कर लिया गया जो की नाबालिक थी लेकिन पुलिस की मिली भगत से उसे बालिक बता कर वापस नहीं लटाया जा रहा है इसमें थानेदार और एस्पी भी कोई कारिवाही नहीं कर रहे हैं इस सम्बंद में आज आईजी को ग्यापन सौप कर उचित कारिवाही की मांग की गई ह है जिस्से की उन्हें नाबालिक बच्ची मिल सके हमारे बच्ची है उसको जाट जाती का एक इनाना गाउं का नागोर डिस्टिक की बात है इनाना गाउं है उसका प्रेमा राम सलो बोडू राम ने नाबालिक बच्ची का अफरन किया है और अफरन किया है वो आठ नो दो कि उसको आज एक मैना और त्यार दिन हो गए हैं हम ने थानदार को रिपोर्ट दी एस भी को रिपोर्ट दी ग्यापन दिया बुकिय मंद्री के नाव ग्यापन दिया लेकिन अभी तक पुलिस वालों ने मिली बगट करके उस बच्छी को उनी बेडियों को सौंब दी कि यह 18 से की साल कि जब कि बच्छी के सब डोकुमेंट्स दे दिये डोकुमेंट्स देने के बाद में भी उन्हों ने उस बच्छी का एक डोक्टर से जो कि प्राइवेट डोक्टर से मेडिकल करवा करके और उसको सौंदीव जाट को जब कि हम गुजल जाती कि हैं हम यह मांग कर हैं कि हमारे को उस बच्छी को सुफरुद की जावे और उसकी न्याई पुजांच की जावें और उनको जो गुनेगार है उनको दंड मिलना चाहिए किसके लाव शिकायत दिया अपने नाम परेमा राम सनो बोडु राम जाट के खिलाब कहा का निवास यह इनाना का निवा पिली पकते और एश भी भी मिला हुआ है वो भी जाट है वो भी जाट है बच्ची उदर सोमदी आपकी अपकी हमारी एजो उनको जाट को सोमदी है कि यह 18 से 21 से अज किसको गया पन लिया अज हम आई जी को गया पन दे दिया आपका नाम स्दा तो आइदान राम गुजर पूर शर्पंच रोल चंदा होता